दर्शकों नमस्कार, आपका इस कार्यक्रम में स्वागत है। हम फ्लैगशिप कार्यक्रमों पर बातचीत करने जा रहे हैं। इसका एक प्रमुख घटक है समग्र शिक्षा अभियान। समग्र शिक्षा अभियान भारत सरकार की एक महत्वाकांक्षी परियोजना जिससे देश, राज्य और ज़िले जुड़े हुए हैं। इससे बच्चों के सर्वांगीण विकास के लिए तमाम कार्यक्रम लागू किए गए हैं। उस पर हम बातचीत करेंगे और उस पर बातचीत करने के लिए हमारे स्टूडियो में एक बहुत ही खास मेहमान उपस्थित हैं। हम इससे पहले कि आ, उनका आपसे परिचय कराएं, उनके बारे में हम बता दें, श्री सुरेंद्र कुमार पांडे जी, जो कि जिला समन्वयक हैं और आप अनेक पुरस्कारों से, राष्ट्रीय पुरस्कारों से आपको अलंकृत किया जा चुका है। न केवल आप शोध कार्यों में विरत हैं बल्कि आपकी पुस्तकें भी शिक्षा के क्षेत्र में आई हैं। हम आइए आपका पांडे जी से रूबरू कराते हैं। पांडे जी, आपका इस स्टूडियो में बहुत बहुत स्वागत है।
जी धन्यवाद शुक्ला जी।
तो हम बातचीत का सिलसिला शुरू करते हैं।
जी।
पांडे जी, सबसे पहला तो यही कि यह समग्र शिक्षा अभियान का विजन और मिशन क्या है?
समग्र शिक्षा अभियान का विजन और मिशन सबके लिए शिक्षा यही है, और उसकी प्राप्ति कैसे हो, उनके संसाधनों को उपलब्ध कराना ताकि जो सबके लिए शिक्षा है वो वाकई धरातल पर जो है हम उसको चरितार्थ कर सकें या फलित कर सकें।
जी। हम्म। नहीं, समग्र शिक्षा से हमें ऐसा लगता है पांडे जी कि जैसे सर्व शिक्षा अभियान था, माध्यमिक शिक्षा अभियान था, शिक्षक शिक्षा था, अनेक अभियान तो थे, तो क्या इस समग्र में इन सबको सम्मिलित किया गया है?
जी निश्चित तौर पे शुक्ला जी, जो समग्र शिक्षा अभियान है वो एक तरह से तीन योजनाओं का एक इंटीग्रेटेड स्वरूप है।
मिला जुला रूप है। अच्छा।
जिसमें सर्व शिक्षा अभियान जो है राष्ट्रीय माध्यमिक शिक्षा अभियान, और शिक्षक शिक्षण।
तो इसमें किस स्तर, किन किन स्तर के लोगों को शामिल किया गया है?
इसमें पूर्व प्राथमिक शिक्षा से लेकर कक्षा बारहवीं तक के समस्त विद्यार्थियों को शामिल किया गया है।
अच्छा, जैसे सर्व शिक्षा में तो केवल मिडिल तक था।
हाँ जी, उसमें कक्षा एक से आठ तक था, राष्ट्रीय माध्यमिक शिक्षा अभियान में नौ से बारह तक था।
हम्म।
उस समय पूर्व प्राथमिक शिक्षा छूट रही थी, इन सभी को एक साथ जो है एकीकृत कर समग्र शिक्षा के रूप में लाया गया।
तो स्कूलों का जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वर्तमान में, उसको उन्नयन करके और बच्चों के शिक्षा को और ज़्यादा बहुआयामी बनाने के लिए यह अभियान किस तरह से काम करता है?
समग्र शिक्षा अभियान के अनेक कंपोनेंट हैं जिसमें हमने आपसे पूर्व में चर्चा में बताया था कि आधारभूत संरचना के साथ साथ शिक्षक प्रशिक्षण, गुणवत्तापूर्ण शिक्षा, शिक्षागण सामग्री, टीएलएम, डिजिटल शिक्षा, इन सबके साथ साथ एक जो इसका जो मूल वाक्य है कि सबके लिए शिक्षा, वो तभी संभव है जब हमारे समाज में जो दिव्यांग श्रेणी के बच्चे हैं उनको भी हम शिक्षा की मुख्य धारा में जोड़ सकें, जिसके लिए इसमें समावेशी शिक्षा का प्रावधान है।
जी। हाँ हाँ। हम्म हम्म। जी। समावेशी शिक्षा, हम्म, यह किस तरह काम करता है?
समावेशी शिक्षा जिसको कि हम इंक्लूसिव एजुकेशन कहते हैं, ये हमारे बीच में जो दिव्यांग श्रेणी के बच्चे होते हैं, आपको मैं बताना चाहूँगा कि भारत सरकार द्वारा 21 प्रकार की बाध्यताओं को दिव्यांग श्रेणी के लिए चिन्हित किया गया है।
जी। ये भी ये नॉर्मल स्कूलों में पढ़ सकते हैं।
बिल्कुल पढ़ सकते हैं, लेकिन इनकी भी दो श्रेणियाँ होती हैं।
हम्म।
एक श्रेणी होती है जिसमें बच्चा विद्यालय में जाकर शिक्षा प्राप्त करने लायक होता है और दूसरी श्रेणी होती है जिसमें इन बाध्यताओं के कारण विद्यार्थी अपने घर से बाहर नहीं जा सकता।
हम्म, हम्म।
समग्र शिक्षा का एक महत्वपूर्ण सूत्र ये है कि चूँकि सबके लिए शिक्षा, तो समावेशी शिक्षा के अंतर्गत हमारे जो स्पेशल एडुकेटर होते हैं, बीआरपीज होते हैं, वो बच्चों को जो स्कूल नहीं जा सकते उन्हें गृह आधारित शिक्षा, जिसे हम होम बेस्ड एजुकेशन कहते हैं, वहाँ जाकर उन्हें शिक्षित करते हैं।
अच्छा अच्छा, एक नया कॉन्सेप्ट है ये।
जी, निश्चित तौर पे, और इस पे काफ़ी सफल तरीके से पूरे देश में जो है काम चल रहा है।
हम्म, नहीं, हमने एक चीज़ और देखा कि पुराने समय में जब गुरुकुल प्रणाली थी, उस वक्त बच्चे आश्रमों में जा कर के पढ़ाई किया करते थे और उनका उनके समग्र और सर्वांगीण विकास पर ध्यान दिया जाता था। तो क्या इस शिक्षा पद्धति में, चूँकि समय बहुत बदल चुका है, टेक्नोलॉजी का ज़माना है, तो तकनीकी से स्कूलों को कैसे जोड़ा गया है? क्योंकि डिजिटलाइजेशन की बात हो रही है, डिजिटल इंडिया इंडिया की बात हो रही है, तो डिजिटल इंडिया में शिक्षा किस प्रकार से अपने आप को समाहित कर रहा है, यह भी बताने का कष्ट करें।
जी, समग्र शिक्षा अभियान का एक महत्वपूर्ण पार्ट निश्चित तौर पर कंप्यूटर समर्थित शिक्षा या स्मार्ट क्लास या डिजिटल शिक्षा है, जिसके लिए शुरू में तो नौवीं से बारहवीं तक के बच्चों के लिए व्यवस्था की गई, लेकिन अब आपको मुझे बताते हुए हर्ष हो रहा है कि ये समस्त योजनाएँ जिनके जो डिजिटल शिक्षा का है वो न सिर्फ सिक्स से एट्थ के बच्चों के लिए बल्कि प्राथमिक कक्षाओं के बच्चों के लिए भी उपलब्ध हो रही हैं और निश्चित तौर पे इसके लिए संसाधन भी जो है समग्र शिक्षा के माध्यम से उपलब्ध कराए जा रहे हैं।
हम्म हम्म हम्म। अच्छा। अच्छा।
ई कंटेंट जिसको हम कहते हैं, एक ई जादुई पिटारा, ई जादुई पिटारा, जादुई पिटारा एक अवधारणा थी, लेकिन उसका ई संस्करण भी लाया गया है जिसके माध्यम से शिक्षा को सरस, सरल और रोचक बनाया गया।
अच्छा। अच्छा, और पांडे जी एक चीज़ और है कि जैसे मान लीजिए हम जब शिक्षा की बात करते हैं, एजुकेशन की बात करते हैं, तो उसमें खेलकूद प्रमुख रूप से हमें दिखाई देता है, स्पोर्ट्स की गतिविधियाँ। बच्चे आज देखिए ओलंपिक में हमने कितना शान, शानदार प्रदर्शन किया, हमने अनेक मेडल लाए। तो हमारे जो बच्चे आज निकल रहे हैं, प्राइमरी के हों, मिडिल के हों या हायर सेकेंडरी के हों, उनके उत्थान के लिए, उनके प्रोत्साहन के लिए समग्र शिक्षा अभियान में किस तरह का जुड़ाव किया गया, किस तरह की योजनाएँ लाई गई हैं?
जी, देखिए, शिक्षा का मुख्य उद्देश्य सिर्फ संज्ञानात्मक विकास न होकर सहसंज्ञानात्मक विकास भी होता है।
जी। जी हाँ, जी हाँ।
जो को करिकुलर एक्टिविटीज़ हैं उनमें स्पोर्ट्स एक बहुत महत्वपूर्ण अंग होता है।
हम्म हम्म।
स्पोर्ट्स के पूरे अवसर खेल सामग्रियाँ प्रदान कर, विद्यालयों में फिजिकल ट्रेनिंग इंस्ट्रक्टर की नियुक्ति कर, इस तरह से उनको अवसर दिए जाते हैं।
जी हाँ, जी हाँ, जी हाँ, जी हाँ।
संकुल स्तर से लेकर ब्लॉक, जिला, राज्य और राष्ट्रीय स्तर पर खेल आयोजन विद्यार्थियों को इस मामले में मदद करते हैं। अभी हम ये देख रहे हैं कि प्रतिवर्ष तीन दिसंबर को विश्व दिव्यांग दिवस के अवसर पर दिव्यांग बच्चों के लिए भी खेल की व्यवस्था रखी गई है और पैरालंपिक टाइप के जो बड़े आयोजन हैं वहाँ पे निश्चित तौर पर ऐसे ही बच्चे जो विद्यार्थी जीवन से अपनी प्रतिभा का प्रदर्शन कर रहे हैं।
वाह। हाँ हाँ, पहले जो आप बात किए उससे मुझे बार बार धौम्य ऋषि याद आते हैं, एकलव्य याद आते हैं, द्रोणाचार्य याद आते हैं, मुझे आरुणि भी याद आ रहा है, उपमन्यु याद आ रहे हैं, इतने लोग याद आ रहे हैं कि गुरु और शिष्य की जो परंपरा भारत में रही पांडे जी, वही समग्र शिक्षा अभियान में फलीभूत जो जैसा आपने बताया वो मुझे दिख रहा है। मैं ये यह भी सोचता हूँ कि स्पोर्ट्स के साथ साथ क्या सांस्कृतिक गतिविधियों के लिए भी समग्र शिक्षा अभियान में आ, कुछ चीज़ें लाई गई हैं जिससे बच्चों का सांस्कृतिक उत्थान भी हो सके?
जी, निश्चित तौर पर शुक्ला जी मैं बताना चाहूँगा कि हर वर्ष कला महोत्सव, कला उत्सव आयोजन होते हैं।
अच्छा।
इस कला उत्सव में विकासखंड स्तर से लेकर जिला और राज्य तथा राष्ट्रीय स्तर पर बच्चों की जो क्षमता होती है कला के क्षेत्र में, उसको आगे बढ़ाने के अवसर दिए जाते हैं।
हम्म हम्म। हम्म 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 हम्म। जी जी जी।
अगर हम यहाँ पे पीएम श्री विद्यालयों की बात करें, प्रधानमंत्री school for rising India concept की, जो छत्तीसगढ़ में तो समग्र शिक्षा को ही इसकी जिम्मेदारी दी गई है, इसके तहत विद्यालयों को संगीत के समस्त संसाधन उपलब्ध कराए गए हैं और आसपास जो कलाकार होते हैं उनको विद्यालयों में लाने की भी जो योजना बनाई गई है, यह निश्चित तौर पर कला के प्रति बच्चों के रुझान और उनको आगे जाने के अवसर प्रदान करता है।
हम्म। जी जी। हम्म हम्म। तो देखिए दर्शकों, संगीत की शिक्षा, खेलकूद की शिक्षा, सांस्कृतिक शिक्षा, एजुकेशन, विद्या का दान, क्या-क्या नहीं है समग्र शिक्षा अभियान में। बस ज़रूरत है आपको जागरूक होने की, माताओं को, पिताओं को, पालकों को अपने बच्चों को लेकर खूब अच्छे से अध्ययन और अध्यापन की। कहीं कोई कमी नहीं है। तमाम तरह की चीज़ें जो सुरेंद्र पांडे जी से हम जान रहे हैं, उससे ऐसा लगता है कि समग्र शिक्षा अभियान वास्तव में एक जादू का पिटारा है। बस इस जादू के पिटारे को देखने की ज़रूरत है। पांडे जी, आपने इतनी अच्छी बातें बताई, आप इतने लंबे समय से 30 वर्षों का आपका कार्यकाल है शिक्षा के क्षेत्र में। हमें जानना चाहते हैं कि सर्व शिक्षा अभियान के बाद जब यह समग्र शिक्षा अभियान आया, अस्तित्व में आया है, इससे शिक्षा के क्षेत्र में क्या बदलाव देखने को मिल रहे हैं, किस प्रकार का परिवर्तन आया है समाज में या शिक्षा के क्षेत्र में?
जी, निश्चित तौर पे मैं ये बताना चाहूँगा कि सर्व शिक्षा अभियान चूँकि माध्यमिक मतलब कक्षा पहली से लेकर आठवीं तक के बच्चों के लिए थी, तो उस समय जो नौवीं से बारहवीं की जो शिक्षा थी वो अपने परंपरागत तरीके से चल रही थी। लेकिन अब समग्र शिक्षा के अंतर्गत समाहित हो जाने के बाद उनको भी, जैसे मैंने कहा कि व्यावसायिक शिक्षा का पाठ्यक्रम उनके साथ में जोड़ा गया है और स्किल डेवलपमेंट के लिए अनेक तरह के आयोजन हो रहे हैं, मेंटल हेल्थ के लिए वर्कशॉप का आयोजन हो रहा है।
हाँ हाँ। अच्छा।
और तो और मैं आपको बताना चाहूँगा कि प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए भी तैयारियों की व्यवस्था जो है इस तरह की योजनाएँ शामिल की जा रही हैं।
अच्छा। बहुत अच्छा। तो देखिए कितने सुंदर बदलाव पांडे जी ने जो इशारा किया है। पांडे जी, हम ये भी जानना चाहेंगे कि इस अभियान की सफलता के लिए आप बच्चों को या पालकों को या समाज के लोगों को, मुझ जैसे लोगों को क्या संदेश देना चाहेंगे कि यह और सफल हो, बच्चे हमारे शिक्षा के क्षेत्र में और आगे बढ़ें?
जी, मैं तो यही संदेश देना चाहूँगा कि समस्त माता पिता, क्योंकि बोलते हैं कि बच्चों के प्रथम गुरु जो है माता पिता होते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल।
माता पिता अपने बच्चों के शिक्षा के प्रति सजग हों, विद्यालयों के साथ उनका लगातार जुड़ाव होना चाहिए, सामुदायिक सहभागिता को हम बढ़ाएँ और हम हर स्तर पे, चाहे वो ग्रामीण हो, सुदूर क्षेत्र हो, हमारे बस्तर क्षेत्र में पोर्टा केबिन बनाए गए हैं जहाँ पे बच्चे रहकर शिक्षा प्राप्त कर रहे हैं।
जी।
तो निश्चित तौर पर इस तरह का समर्पण आवश्यक है।
Porta cabin?
Porta cabin, portable का शॉर्ट फॉर्म है पोर्टा केबिन।
अच्छा अच्छा। हाँ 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 हाँ।
वो ऐसे होते हैं जिसको जो आवश्यकता पड़ने पर एक स्थान से दूसरे स्थान पर स्थानांतरित भी किया जा सकता है।
अच्छा अच्छा अच्छा।
तो ऐसे जगहों पे रहकर बच्चे शिक्षा प्राप्त कर रहे हैं, माता-पिता सहयोग कर रहे हैं, शिक्षक समर्पित भाव से कार्य कर रहे हैं और राष्ट्रीय स्तर से उनको संसाधनों की कोई कमी नहीं हो रही है। निश्चित तौर पर भारत सरकार और माननीय प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में शिक्षा के क्षेत्र में समग्र शिक्षा अभियान एक मील का पत्थर साबित होने वाला है।
तो दर्शकों, देखा आपने समग्र शिक्षा अभियान की कितनी विशेषताएँ हैं, कितनी अच्छाइयाँ हैं। हम आ, इस कार्यक्रम को यहीं समाप्त करना चाहते हैं क्योंकि समय की कमी है। हम अगले एपिसोड में फिर किसी नए विषय के साथ, किसी और अच्छे विषय के साथ यहाँ उपस्थित होंगे। तब तक के लिए आपसे विदा लेते हैं और सुरेंद्र पांडे जी को बहुत बहुत धन्यवाद देते हैं स्टूडियो में आने के लिए। दर्शकों, विदा लेते हैं, धन्यवाद।
जी।